नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Akhilanand Singh. Biological basis of life series के इस तीसरे video में आपका स्वागत है। सीरीज़ के पहले दो वीडियोस में हमने Cell Organelles और प्रोटीन सिंथेसिस को समझा था। इस video का विषय है Cell Division और DNA Replication. सेल्स क्यों डिवाइड होते हैं? हमारे ग्रोथ या विकास के लिए Cell Division का होना आवश्यक है। Cell Division के सहारे ही हमारे शरीर के सेल्स संख्या में बढ़ते हैं। हमारा शरीर एक Cell से शुरू होता है और Cell Division की मदद से ही एक Cell से अनेक सेल्स बनते रहते हैं। जन्म से लेकर मृत्यु तक हमें शरीर की वृद्धि के लिए एवं डैमेज Cell को स्वस्थ Cell से रिप्लेस करने के लिए नए सेल्स की ज़रूरत पड़ती रहती है। प्रजनन के लिए भी Cell Division आवश्यक है। Two types of cell division. हमारे शरीर में मूलतः दो प्रकार के सेल्स होते हैं, सोमैटिक सेल्स और सेक्स सेल्स या जर्म सेल्स। सेक्स सेल्स में शामिल हैं स्पर्म सेल्स जो पुरुषों में पाए जाते हैं और एग सेल्स जो स्त्रियों में पाए जाते हैं। सेक्स सेल्स के अलावा हमारे शरीर में जितने भी सेल्स होते हैं उन्हें सोमैटिक सेल्स कहते हैं। सोमैटिक सेल्स और सेक्स सेल्स के डिवीजन का प्रोसेस अलग-अलग होता है। सोमैटिक सेल्स का डिवीजन Mitosis प्रोसेस के द्वारा होता है और सेक्स सेल्स का डिवीजन Meiosis प्रोसेस से होता है। Mitosis Cell Division में एक Cell जिसे मदर Cell कहते हैं एक बार डिवाइड होकर दो आइडेंटिकल Cell या पूर्णतया समरूप डॉटर सेल्स बनाता है। दोनों डॉटर सेल्स में पूरा पूरा जेनेटिक मटेरियल होता है। Meiosis Cell Division में एक Cell दो बार डिवाइड होकर चार डॉटर सेल्स बनाता है। सभी चार डॉटर सेल्स में आधा जेनेटिक मटेरियल ही होता है। Mitosis cell division at a glance. आइए पहले Mitosis Cell Division को समझें। Mitosis डिवीजन को Equational Division भी कहते हैं क्योंकि इसमें 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स वाला एक Cell डिवाइड होकर दो डॉटर सेल्स बनाता है। उनमें भी इक्वल नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स या 23 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स ही होते हैं। Cell लाइफ साइकिल में मोटे तौर पर दो फेजेस होते हैं। Interphase जिसमें सामान्यतया एक Cell का 90% समय गुजरता है और डिवीजन फेज जिसमें Cell का 10% समय बीतता है। Interphase के अंदर चार सब फेजेस होते हैं जिन्हें जी जीरो, जी वन, एस और जी टू सब फेजेस कहते हैं। जी जीरो फेज में यह डिसीजन लिया जाता है कि क्या Cell के पास पर्याप्त रिसोर्सेज या पोषण है कि वह डिवीजन की तैयारी कर सके। यदि Cell को पर्याप्त पोषण न उपलब्ध हो तो वह Cell Division नहीं करेगा, परिणाम स्वरूप शरीर का विकास रुक जाएगा। जी वन सब फेज में Nucleus को छोड़कर बाकी सभी Cell Organelles की अतिरिक्त कॉपीज बन जाती हैं। इस सब फेज को सिंथेसिस सब फेज कहते हैं जिसमें DNA Replication प्रोसेस के द्वारा Nucleus में स्थित DNA की एक और कॉपी बनाई जाती है, जिसके कारण अब उस Cell में 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स की जगह 46 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स हो जाते हैं। अगली स्लाइड में हम एस सब फेज में होने वाले DNA Replication को कुछ विस्तार से समझेंगे। जी टू सब फेज में एरर डिटेक्शन का काम होता है। अगर DNA Replication में कुछ गलतियां हो जाएं तो उनका करेक्शन किया जाता है और यदि गलतियां बियॉन्ड रिपेयर हों तो Cell अपने आप को खत्म कर लेता है lysosome की मदद से। डिवीजन फेज भी कई सब फेजेस का बना होता है। इन सब फेजेस के नाम है Prophase, Metaphase, Anaphase, Telophase और Cytokinesis. इन सभी सब फेजेस के बारे में हम कुछ और विस्तार से जानेंगे, लेकिन उससे पहले चलिए Interphase के सब फेज एस को समझें।
Interphase S DNA replication. DNA replication की क्रिया Interphase के सब फ़ेज़ एस में होती है। हमारे शरीर के सभी सोमैटिक सेल्स एस सब फ़ेज़ में Nucleus में स्थित DNA की दो कॉपियाँ बनाते हैं, जिससे 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स के बदले अब वहाँ 46 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स बन जाते हैं। Mitosis प्रोसेस के अंतिम चरण में जब एक Cell टूटकर दो सेल्स में बढ़ जाता है, तब इन 46 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स में से 23 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स दोनों डॉटर सेल्स को दे दिए जाते हैं। DNA Replication की शुरुआत एंजाइम हेलिकेज के द्वारा DNA के दोनों स्ट्रैंड्स के Nitrogenous bases के बीच हाइड्रोजन बॉन्ड्स को तोड़कर दोनों स्ट्रैंड्स को अलग करने या अनजिप करने से होती है। दोनों स्ट्रैंड्स में से एक को लीडिंग स्ट्रैंड और दूसरे को लैगिंग स्ट्रैंड कहा जाता है। इसके बाद एंजाइम RNA प्राइमेज इन स्ट्रैंड्स पर RNA प्राइमर का निर्माण करके उन्हें रेप्लिकेशन के लिए तैयार करता है। रेप्लिकेशन के आखिरी चरण में एंजाइम DNA पॉलीमरेज दोनों स्ट्रैंड्स में कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग के रूल के हिसाब से फ्री न्यूक्लियोटाइड्स को जोड़ता चला जाता है। पहले यह क्रिया लीडिंग स्ट्रैंड में पूरी होती है और उसके बाद लैगिंग स्ट्रैंड में। कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग के रूल के हिसाब से स्ट्रैंड के बेस पेयर एडेनिन के साथ वह न्यूक्लियोटाइड पेयर किया जाता है जिसमें बेस थाइमिन हो। ऐसे ही बेस थाइमिन के साथ एडेनिन की, बेस साइटोसिन के साथ गुआनिन की और बेस गुआनिन के साथ साइटोसिन की पेयरिंग होती है। DNA Replication की समाप्ति पर DNA के लीडिंग स्ट्रैंड के साथ नए न्यूक्लियोटाइड्स का बना नया स्ट्रैंड जोड़कर उसे एक पूर्ण DNA बना देता है। ऐसा ही लैगिंग स्ट्रैंड के साथ भी होता है। चूँकि इस प्रोसेस में दोनों नए DNA में एक स्ट्रैंड पुराने न्यूक्लियोटाइड्स का और एक स्ट्रैंड नए न्यूक्लियोटाइड्स का बना होता है, इस प्रोसेस को सेमी कंजर्वेटिव प्रोसेस भी कहते हैं। इस पूरी प्रक्रिया में और भी कई प्रकार के एंजाइम्स और सब प्रोसेसेस इन्वॉल्व होते हैं, परंतु इस वीडियो में हमने सिर्फ प्रमुख एंजाइम्स और प्रोसेसेस की चर्चा की है। हमारा उद्देश्य उन बिंदुओं पर प्रकाश डालना है जो एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट के लिए अति आवश्यक हैं। Interphase के सब फेज एस के बाद जी टू सब फेज में एरर डिटेक्शन और करेक्शन का कार्य होता है। उसके बाद Cell Division की क्रिया आरंभ होती है Mitosis के सब फेज Prophase से। आइए अब Mitosis के sub phases prophase, metaphase, anaphase, telophase और Cytokinesis को समझें। Prophase. Mitosis Cell Division के पहले स्टेज को Prophase कहते हैं। इसमें nuclear-membrane डिसॉल्व होकर विलीन होने लगता है, DNA कंडेंस होने लगता है और 46 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स के रूप में दिखना शुरू हो जाता है। ध्यान रहे कि एस सब फेज में ही DNA Replication की क्रिया संपूर्ण हो चुकी होती है और Nucleus में 23 पेयर की जगह अब 46 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। Metaphase. Metaphase के स्टेज में आते आते nuclear-membrane पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाता है। DNA कंडेंस होकर कॉम्पैक्ट रूप में आ जाता है और सभी क्रोमोसोम्स Cell के मध्य भाग में जमा हो जाते हैं। Cell के मध्य भाग को जहां सारे क्रोमोसोम्स जमा होते हैं इक्वेटोरियल पोजीशन कहते हैं। Anaphase. Anaphase में क्रोमोसोम्स के क्रोमेटिड्स अलग-अलग हो जाते हैं और वे इक्वेटोरियल पोजीशन से पोल पोजीशन की ओर जाने लगते हैं। स्क्रीन पर आप एक Chromosome को देख रहे हैं। एक Chromosome के आधे भाग को क्रोमेटिड कहा जाता है। Telophase. Telophase में दोनों पोल पोजीशन पर जमा 46 46 पेयर ऑफ क्रोमेटिड्स फिर से क्रोमोसोम्स का रूप लेने लगते हैं।
दो दो क्रोमेटिड्स मिलकर अब एक Chromosome का रूप ले लेते हैं। इस प्रकार दोनों पोल पोजीशंस पर 46 पेयर ऑफ क्रोमेटिड्स से 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स बन जाते हैं। Cytokinesis. Cytokinesis स्टेज के आते आते पोल पोजीशंस पर क्रोमोसोम्स के अराउंड nuclear-membrane का निर्माण पूरा हो चुका होता है। Cytokinesis में Cell का साइटोप्लाज्म डिवाइड होकर दो सेल्स का निर्माण करता है। इन दो सेल्स को डॉटर सेल्स कहते हैं। दोनों डॉटर सेल्स में अपना Nucleus होता है जिनमें 23 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। दोनों डॉटर सेल्स में बाकी के Organelles जैसे कि mitochondria, ribosomes, endoplasmicreticulum etcetera जो जीवन सब फेज में ही डुप्लीकेट हो चुके होते हैं, आधे आधे बंटकर रहते हैं। इस प्रकार Mitosis Cell Division की क्रिया पूरी होती है। अब तक हमने Mitosis Cell Division की चर्चा की। आइए अब Meiosis Cell Division को समझें। हमने इस video की शुरुआत में ही यह बात जान ली थी कि Meiosis डिवीज़न में एक जर्म Cell दो बार डिवाइड होकर चार डॉटर सेल्स का निर्माण करता है और उन सभी डॉटर जर्म सेल्स में आधा जेनेटिक मटेरियल ही रहता है, यानी 23 जोड़ी क्रोमोसोम्स की जगह सिर्फ 23 क्रोमोसोम्स रहते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि प्रजनन के वक्त पिता से मिले एक स्पर्म Cell के साथ माता से प्राप्त एक एग Cell जुड़ता है और दोनों के 23 23 क्रोमोसोम्स मिलकर जाइगोट के लिए पूरे 46 क्रोमोसोम्स या 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स का निर्माण करते हैं। ध्यान रहे कि रिप्रोडक्शन के वक्त जाइगोट को माता और पिता से सिर्फ जर्म सेल्स मिलते हैं, सोमैटिक सेल्स नहीं। डॉटर सेल्स में जेनेटिक मटेरियल के हाफ हो जाने के कारण Meiosis डिवीज़न को हैप्लॉयड डिवीज़न या Reductional Division भी कहते हैं। Stages of meiosis division. Meiosis cell division में कई स्टेजेस होते हैं। Meiosis शुरू होने से पहले Cell में 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स के स्थान पर 46 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स बने रहते हैं, क्योंकि Interphase के सिंथेसिस वाले सब फेज में DNA Replication की क्रिया जेनेटिक मटेरियल को डबल कर चुकी होती है। Meiosis डिवीज़न के पहले भाग में Mitosis के जैसे ही सब फेजेस होते हैं, जिन्हें Prophase 1, Metaphase 1, Anaphase 1, Telophase 1 और Cytokinesis 1 के नाम से जाना जाता है। Meiosis 1 के परिणाम स्वरूप 46 46 क्रोमोसोम्स वाले दो डॉटर सेल्स बनते हैं। ये दोनों डॉटर सेल्स एक बार फिर से डिवीजन की क्रिया को दोहराते हैं। इस क्रिया में जो सब फेजेस आते हैं उन्हें Prophase 2, Metaphase 2, Anaphase 2, Telophase 2 और Cytokinesis 2 के नाम से जाना जाता है। Meiosis 2 के अंत में प्रत्येक डॉटर Cell से डिवीजन के बाद दो नए सेल्स बनते हैं जिनमें जेनेटिक मटेरियल आधा हो जाता है और चारों नए सेल्स के Nucleus में सिर्फ 23 क्रोमोसोम्स रह जाते हैं। चलिए एक डायग्राम की मदद से हम Meiosis प्रोसेस को देखें। स्क्रीन के पहले रो पर ध्यान दें। Meiosis के आरंभ में एक जर्म Cell होता है जो Interphase से गुजर चुका होता है और इसलिए उसमें अब 46 जोड़ी क्रोमोसोम्स होते हैं। ये क्रोमोसोम्स डीकंडेंस्ड फॉर्म में होते हैं।
Prophase 1 में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का विघटन शुरू हो जाता है और क्रोमोसोम्स कंडेंस होने लगते हैं। Metaphase 1 में सभी 46 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स इक्वेटोरियल पोजीशन पर आ जाते हैं। Anaphase 1 में क्रोमोसोम्स अपोजिट पोल्स की ओर आने लगते हैं। Telophase 1 में दोनों पोल्स के पास 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स या 46 क्रोमोसोम्स जमा हो जाते हैं, जिनको घेरते हुए न्यूक्लियर मेम्ब्रेन्स बनने लगते हैं। Cytokinesis 1 के सब फेज में Cell दो भागों में विभाजित हो जाता है और इससे दो डॉटर सेल्स बनते हैं। दोनों डॉटर सेल्स में पूरे 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स रहते हैं। यह बात ध्यान रखने लायक है कि इस वक्त तक पूरा प्रोसेस बिल्कुल Mitosis डिवीजन की तरह दिखता है, मगर आगे की कहानी बदल जाती है। जहां Mitosis डिवीजन यहीं पर खत्म हो जाता है, वहीं Meiosis डिवीजन में दोनों डॉटर सेल्स एक बार फिर से डिवाइड होते हैं। इस बार कोई Interphase नहीं होता है, इसलिए डॉटर सेल्स दूसरी बार डिवाइड होने के पहले अपना जेनेटिक मटेरियल डबल नहीं कर पाते। इस वजह से सब phases prophase 2, metaphase 2, anaphase 2, telophase 2 और Cytokinesis 2 से गुजरने के बाद दोनों सेल्स से चार फाइनल सेल्स तो बन जाते हैं, मगर उनमें स्थित क्रोमोसोम्स 46 से आधे होकर केवल 23 रह जाते हैं। ये सेल्स हेप्लॉयड सेल्स कहे जाते हैं क्योंकि इनमें जेनेटिक मटेरियल आधा ही होता है। इस स्लाइड पर बने डायग्राम को दिखाते हुए मैंने जो डिस्क्रिप्शंस दिए हैं वे इस स्लाइड और इस स्लाइड पर लिखे गए हैं। आप वीडियो को पॉज करके यदि चाहें तो पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं। अब हम इस वीडियो के आखिरी स्लाइड पर आ पहुंचे हैं। आप इसमें इस सीरीज़ के सभी वीडियोस के टॉपिक्स को देख सकते हैं। मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि अगर आप इस वीडियो पर डायरेक्ट आए हैं तो इस सीरीज़ के पार्ट 1 और पार्ट 2 वीडियोस को भी देख लें। Biological Basis of Life की यह series UPSC anthropology optional paper 1 के टॉपिक 1.7 को समर्पित है। इस टॉपिक से UPSC एग्जाम में ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे जाते, मगर इनको अच्छी तरह से समझना बेहद ज़रूरी है यदि आप बायोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी के बाकी के टॉपिक्स जैसे 9.1, 9.2, 9.3 आदि पर अपनी मजबूत पकड़ बनाना चाहते हैं। शीघ्र मिलूंगा आपसे इस सीरीज़ के आखिरी वीडियो में, जिसमें हम जीन म्यूटेशन के विषय में जानेंगे। धन्यवाद।